नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News. मैं हूं आपके साथ सपना वर्मा। वक्त हो चला है बड़ी खबर का, रुख कर लेते हैं बड़ी खबर की तरफ, जो कि यूपी के पटियाली कायमगंज मार्ग से आ रही है। यहां दर्दनाक सड़क हादसा हुआ है। इस सड़क हादसे में बोलेरो गाड़ी की टक्कर हो गई है टेम्पू से, जिसकी वजह से कार के परखच्चे उड़ गए हैं। परखच्चों के दौरान ये जो पूरा हादसा हुआ, इस दौरान सात लोगों की मौत की खबर भी सामने आ रही है। बड़ी खबर सामने आ रही है, बोलेरो गाड़ी की टक्कर हो गई है। बड़ी खबर सामने आ रही है, बोलेरो यूपी के फर्रुखाबाद से ये पूरा हादसा सामने आ रहा है। बोलेरो और टेम्पो की आमने सामने भीषण टक्कर हो गई है। इस हादसे में सात लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। सात लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है। मरने वालों में अधिकतर महिलाएं बताई जा रही हैं। पूरा हादसा जो है वो पटियाली कायमगंज मार्ग के पास का है। सात लोगों की इस हादसे में मौत हो गई है। सात लोगों की जिनकी मौत हुई है उनके परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। स्थानीय लोगों की मदद से इसमें कुछ लोग घायल भी हुए हैं जिन्हें अस्पताल पहुंचाया गया। कायमगंज क्षेत्र के चिलौली के रहने वाले हैं जो इस हादसे में जो मारे गए लोग हैं वो सभी कायमगंज के चिलौली के रहने वाले हैं। सत्संग में शामिल होने के लिए कायमगंज से पटियाली जा रहे थे सभी लोग, जिस दौरान ये हादसा हुआ। पटियाली कोतवाली क्षेत्र के अशोकपुर हाईवे पर यह दर्दनाक हादसा हुआ है। हादसे में आप तस्वीरों में साफ-साफ देख सकते हैं, तस्वीरें सब कुछ बयां करती हैं। पूरा मंजर कितना दर्दनाक भीषण हादसा था, किस तरीके से गाड़ी के परखच्चे उड़ गए हैं, किस तरीके से चारों तरफ आप देख सकते हैं किस तरीके से मंजर जो है काफी दर्दनाक मंजर है। गाड़ी की हालत साफ तौर पे बता सकती है कि कितना दर्दनाक हादसा था। टेम्पू और गाड़ी की भिड़ंत हो गई है, दोनों ओर से ही इसमें लोग घायल हो गए हैं। कुछ इसमें कम से कम सात या आठ लोग घायल बताए जा रहे हैं जिन्हें कि अस्पताल पहुंचाया गया है। स्थानीय लोगों की मदद से मौके पर पुलिस भी पहुंची, पुलिस मामले की जांच में जुटी है। फिलहाल तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। यहाँ पर तेज रफ्तार की वजह से ये पूरा हादसा हुआ है। किस तरीके से इतना बड़ा दर्दनाक सड़क हादसा हो गया है, किस जिनमें कि अधिकतर जो घायल हैं वो महिलाएं बताई जा रही है। सभी यहाँ पर सत्संग में शामिल होने के लिए जा रहे थे जिस वक्त यह हादसा हुआ। तस्वीरों में देख सकते हैं कि गाड़ी में किस तरीके से गाड़ी गाड़ी का देख सकते हैं शीशा टूटा हुआ है, किस तरीके से आप देख सकते हैं कि चारों तरफ पूरा सन्नाटा पसरा हुआ है। किस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं कि गाड़ी का शीशा टूटा हुआ है, गाड़ी की नंबर प्लेट भी पूरी तरीके से चौपट हो चुकी है। किस तरीके से आसपास का मंजर आप देख सकते हैं कितना दर्दनाक मंजर है। साफ तौर पे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हादसा कितना भीषण रहा होगा। हादसे में आप देख सकते हैं किस तरीके से गाड़ी पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है, किस तरीके से गाड़ी के परखच्चे उड़ चुके हैं। तस्वीरें सारे मंजर को बयां कर रही हैं। आप हमारी स्क्रीन पर ये विजुअल देख सकते हैं किस तरीके से जो चल रहा है कि गाड़ी की हालत साफ तौर पे बयां कर रही है कि हादसा कितना भीषण था, कितना दर्दनाक था।
स्थानीय लोगों की मदद से किसी तरह घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया है। घायलों में अधिकतर महिलाएं बताई जा रही हैं जो इस हादसे का शिकार हो गई हैं। कायमगंज क्षेत्र के रहने वाले बताए जा रहे हैं जो ये इस हादसे का शिकार हुए हैं। वहीं जो बोलेरो गाड़ी में सवार थे उनमें अधिकतर लोग सत्संग में जा रहे थे। दरअसल भोले बाबा के सत्संग में शामिल होने के लिए ये लोग जा रहे थे। जिस वक्त ये हादसा हुआ, दर्दनाक हादसा हुआ, तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। फिलहाल पुलिस भी मौके पर पहुंची। पुलिस ने किसी तरह से जो इसमें घायल लोग हैं उनको अस्पताल पहुंचा दिया है। पुलिस ने स्थानीय लोगों की सहायता से पूरे खून से लथपथ जो लोग थे उन्हें पहुंचाया गया। वहां के स्थानीय लोगों ने पुलिस की मदद करी, जिस वजह से वहां पर किसी तरह से राहत और बचाव का कार्य किया गया। जो लोग इस हादसे में गंभीर रूप से घायल है उन्हें किसी तरह अस्पताल पहुंचाया गया है। किस तरीके से तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। फिलहाल जिन लोगों की इस हादसे में मौत हो गई है उनके परिजनों में कोहराम मचा हुआ है, उनके घर पे कोहराम पसरा हुआ है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कितनी बुरी तरीके से गाड़ी पूरी तरीके से गाड़ी क्षतिग्रस्त हो गई है। तस्वीरें बयां कर रही हैं पूरे मंजर को कि कितना दर्दनाक हादसा रहा होगा। किस तरीके से आप देख सकते हैं तस्वीरें पूरे हादसे को बयां कर रही हैं। स्थानीय लोगों की मदद से चीख पुकार मच गई जिस वक्त ये हादसा हुआ। सवारियों से भरी थी दोनों ओर, दोनों ओर कम से कम सात आठ से भी ज्यादा लोग मौजूद थे, जिस वजह से ये हादसा हुआ। खचाखच सवारियों से भरी थी बोलेरो गाड़ी। और वहीं पर अगर बात की जाए टेम्पू की तो टेम्पू पे भी लोग सवार थे। इस हादसे में मरने वालों में दो बच्चे, पांच महिलाएं और एक युवक शामिल है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से सबसे ज्यादा जो इस हादसे में मारे गए हैं उनमें महिलाएं हैं, जिन्हें सबसे ज्यादा जो महिलाएं हैं वो इन इसमें मारी गई है। वहीं दो बच्चे भी इस हादसे का शिकार हो गए जो मरने वालों में, और एक युवक शामिल है। वहीं अगर बात की जाए इसमें घायलों की तो सात से आठ का आंकड़ा बताया जा रहा है कि इसमें जो घायल लोग हैं वो सामने आए हैं। तस्वीरों में भी साफ तौर पर बयां किया जा सकता है जिस तरीके से हालात दिखा रहे हैं, किस तरीके से गाड़ी के जो परखच्चे उड़ गए हैं। तस्वीरें साफ तौर पे बयां कर रही है कि कितना निर्मम तरीके से यह हादसा हुआ, कितना कितना दर्दनाक हादसा रहा होगा। जिस वक्त यह हादसा हुआ होगा उस वक्त किसी तरह से जिनमें ये लोग बच गए, जो प्रत्यक्षदर्शी है, प्रत्यक्षदर्शी है, जिन्होंने ये हादसा देखा है, जो घायल है, उन्होंने इस चीज को बयां किया है कि किस तरीके से हादसा कितना दर्दनाक रहा, हादसा कितना दर्दनाक रहा। स्थानीय लोगों की मदद से उन्हें पुलिस ने किसी तरह से जो बच गए हैं, घायल थे, उनको रेस्क्यू किया गया और उन्हें फिर किसी तरह अस्पताल पहुंचाया गया। बचाव कार्य में आसपास के लोग मौजूद थे। किस तरीके से उन्हें पटियाला, जो जो लोग घायल हुए हैं उन्हें पटियाला सीएचसी में पहुंचाया गया है, जहां पर सभी को जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया है। हादसे पर इसको लेकर अब मुख्यमंत्री यानी सीएम योगी का की ओर से भी ट्वीट सामने आया है। सीएम योगी ने इसको लेकर तमाम तरीके से कहा है, उन्हें इसको इस हादसे पर उन्होंने शोक व्यक्त किया है। साथ ही साथ उन्होंने जो इस हादसे में घायल हो गए हैं उनके लिए फ्री इलाज कराने का उन्होंने आदेश दिया है, निर्देश दिए हैं उन्होंने। सीएम योगी की ओर से भी प्रतिक्रिया आई है। सीएम योगी ने इस हादसे में शोक व्यक्त किया है। किस तरीके से दर्दनाक हादसा देखने को मिला है, जिस पर सीएम योगी की, सूबे के मुख्यमंत्री सीएम योगी की प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने किस तरीके से शोक व्यक्त किया और साथ ही साथ जो इस हादसे में घायल हुए उनके लिए मुफ्त इलाज के लिए उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से वहां पर आ, साफ तौर पर किस सबसे पहले तो ये सवाल उठते हैं इस इस तरीके के जो हादसे होते हैं उनको लेकर ये सवाल उठता है कि आखिर जल्दी किस बात की रहती है लोगों को, आखिर जल्दी किस बात की कि इस तरीके से दोनों ही ओर से तेज रफ्तारी तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। आ, इस तरीके के हादसे कई तरह के जहन में सवाल छोड़ देते हैं। आ, अब वहीं इसको लेकर सीएम योगी का ट्वीट भी सामने आया, उन्होंने शोक व्यक्त किया है और फ्री इलाज के लिए उन्होंने बताया किस तरीके से आप बता देख सकते हैं कि अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हादसे में जो लोग घायल हैं, जो इसके जो प्रत्यक्षदर्शी हैं, उन्होंने बताया कि हादसा कितना दर्दनाक था। तस्वीरें पूरे मंजर को बयां कर रही है। हादसे में जो लोग जो लोग फिलहाल अभी जो आंकड़ा बताया जा रहा है वो सात से आठ के बीच में भी बताया जा रहा है कि जो लोग घायल हुए हैं, वहीं जो मरे हैं उनमें अधिकतर महिलाएं हैं, दो बच्चे हैं और एक युवक है। वहीं इसको लेकर जो सीएम योगी की ओर से प्रतिक्रिया आई है, उन्होंने शोक व्यक्त किया है, साथ ही साथ उन्होंने फ्री इलाज की घोषणा की है जिन लोगों के लिए जो लोग इस हादसे में घायल हुए हैं। हादसे को लेकर सीएम योगी की तरफ से भी प्रतिक्रिया जाहिर की गई है। उन्होंने जो इस हादसे में मारे गए हैं उनके लिए एक तरफ शोक व्यक्त किया है, तो वहीं इस हादसे में जो लोग घायल हो गए उन घायलों को मुफ्त इलाज के उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं। इस तरीके का हादसा कई तरह के सवाल जहन में छोड़ देता है कि आखिर लोगों को जल्दी किस बात की है। बड़ी खबर में फिलहाल के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AB Star News. नमस्कार।